नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। महाराष्ट्र के कई जिलों में आंदोलन करने के लिए छात्रों को उकसाने वाले व्यक्ति हिंदुस्तानी भाऊ समेत एक अन्य व्यक्ति इकरार खान को मुंबई पुलिस ने देर रात गिरफ्तार कर लिया है। तो स्कूल कॉलेजों में चहल पहल लौट आई है। कोविड की तीसरी लहर के चलते बंद हुए स्कूल कॉलेजों को प्रोटोकॉल का पालन करते हुए आज से खुल गए हैं। वहीं औरंगाबाद जिले में एक व्यक्ति ने सड़कों और चौराहों पर पोस्टर लगाए हैं। पोस्टर में उसने लिखा है कि मुझे नगर निगम का चुनाव लड़ने के लिए एक बीवी चाहिए। इसी बीच समीर वानखेड़े को परेशान करने के आरोपों पर सुनवाई कर रहे राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने मुंबई पुलिस को मंत्री मलिक के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के निर्देश दिए हैं। तो उधर सामाजिक कार्यकर्ता अन्ना हजारे ने किराना दुकानों में वाइन बेचने की अनुमति को दुखद बताते हुए कहा कि महाराष्ट्र सरकार केवल आर्थिक लाभ के लिए शराब बिक्री को बढ़ावा दे रही है। प्रदेश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र के कई जिलों में आंदोलन करने के लिए छात्रों को उकसाने वाले व्यक्ति हिंदुस्तानी भाऊ समेत एक अन्य व्यक्ति इकरार खान को मुंबई पुलिस ने देर रात गिरफ्तार कर लिया है। सोमवार की दोपहर मुंबई और महाराष्ट्र में 10वीं और 12वीं के छात्रों के सड़क पर उतरने की खबर सोशल मीडिया पर तेजी से फैलने लगी थी। आंदोलन कर रहे छात्र महाराष्ट्र सरकार के उस फैसले से नाराज थे जिसमें ये कहा गया था कि बोर्ड परीक्षाओं को ऑफलाइन करवाया जाएगा। छात्रों की मांग थी कि इस वर्ष इन परीक्षाओं को ऑनलाइन तरीके से ही करवाया जाए। हिंदुस्तानी भाऊ को बिग बॉस के एक प्रतियोगी के रूप में भी जाना जाता है। हालांकि वो इस शो को जीत नहीं पाए, लेकिन लोगों के दिलों में उन्होंने अपने लिए एक अलग जगह बना ली। हिंदुस्तानी भाऊ का असली नाम विकास जयराम पाठक है, जो बिग बॉस में आने के पहले सोशल मीडिया पर विभिन्न मुद्दों पर अपनी बेबाक राय रखने के लिए जाने जाते थे। हिंदुस्तानी भाऊ का बचपन किसी सामान्य बच्चे की तरह नहीं बीता। उन्हें कई तरह के संघर्षों का सामना करना पड़ा। मूल रूप से मराठी परिवार से ताल्लुक रखने वाले भाऊ को 7वीं कक्षा में ही होटल में वेटर का काम करना पड़ा। इतना ही नहीं, गुजर बसर करने के लिए वो घर घर जाकर अगरबत्तियां भी बेचा करते थे। जानकारी के मुताबिक हिंदुस्तानी भाऊ ने दक्ष पुलिस टाइम्स नामक एक मराठी अखबार में नौकरी भी की थी। साल 2011 में उन्हें बेहतरीन क्राइम रिपोर्टर के खिताब से भी नवाजा गया था। कोविड की तीसरी लहर के चलते बंद हुए स्कूल कॉलेज आज से खुल गए। इससे चहल पहल बढ़ गई है। सभी शैक्षणिक संस्थानों ने विद्यार्थियों की सुरक्षा को ध्यान में रखकर सभी कोविड प्रोटोकॉल का पालन किया है। दूसरी लहर खत्म होने के बाद मुंबई सहित राज्य में जूनियर और डिग्री कॉलेज खुल गए थे। पढ़ाई शुरू ही हुई थी कि तीसरी लहर ने दस्तक दे दी। विद्यार्थियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए जनवरी में कॉलेज नहीं खुल पाए। अब स्थिति नियंत्रण में है तो सरकार ने एक बार फिर कॉलेज में ऑफलाइन पढ़ाई शुरू करने को लेकर हरी झंडी दे दी है।
माना जा रहा है कि स्कूल कॉलेज शुरू होने के बाद एक बार फिर टीकाकरण को गति मिलेगी। दरअसल अभिभावकों की तरफ से ये मांग काफी समय से की जा रही थी कि स्कूलों को खोला जाए। लगातार स्कूल खोलने की बढ़ रही मांग के चलते शिक्षा विभाग में मुख्यमंत्री को इस संबंध में एक प्रस्ताव भी भेजा था, जिस पर मुख्यमंत्री ने अपनी सहमति की मुहर लगा दी थी। अभिभावकों का कहना था कि जब कोरोना के मामले कम हो रहे हैं और अस्पतालों में भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या में भी काफी कमी है, तो स्कूलों को खोला जाना चाहिए ताकि बच्चों की पढ़ाई प्रभावित न हो। कॉलेज में भी पढ़ाई को लेकर कुछ ऐसी ही धारणा विद्यार्थियों में बनी रही थी। हालांकि अभी भी कुछ अभिभावकों ने अभी अपने बच्चों को स्कूल कॉलेज जाने की अनुमति नहीं दी है। वे इंतजार करने की रणनीति पर चल रहे हैं। औरंगाबाद जिले में एक व्यक्ति ने शहर की सड़कों और चौराहों पर अजीबोगरीब पोस्टर लगाए हैं। पोस्टर में उसने लिखा है कि मुझे नगर निगम का चुनाव लड़ने के लिए एक बीवी चाहिए। दरअसल इस व्यक्ति के 3 बच्चे हैं, जिसकी वजह से वह नगर निगम चुनाव नहीं लड़ सकता है। इसका नाम रमेश विनायकराव पाटिल है। पाटिल ने पोस्टर में लिखा है कि महिला किसी भी धर्म और जाति की हो सकती है, लेकिन वह तलाकशुदा या विधवा होनी चाहिए, उम्र 25 से 40 साल के बीच हो और उसके 2 से ज्यादा बच्चे न हो। पाटिल के मुताबिक उनकी दूसरी शादी की बात से उनकी पहली पत्नी को किसी भी प्रकार का ऐतराज नहीं है। रमेश रियल एस्टेट के कारोबार में सक्रिय है और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के शहर उपाध्यक्ष रह चुके हैं। फिलहाल वह मनसे में नहीं है। रमेश पाटिल द्वारा लगाए गए इन बैनर और पोस्टर के सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद उनके पास शादी के प्रस्ताव आने शुरू हो गए हैं। मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए उन्होंने बताया कि वह किसी पार्टी विशेष को पसंद नहीं करते हैं। उनके मुताबिक जो पार्टी उनकी नई होने वाली पत्नी को टिकट देगी, वे उसी पार्टी का प्रचार कर अपनी पत्नी को जिताने का पूरा प्रयास करेंगे। इस पोस्टर के बाद उनके खिलाफ औरंगाबाद पुलिस ने मामला दर्ज किया है। पाटिल को लॉकडाउन के दौरान तीसरा बच्चा हुआ था, जिसके बाद उनके चुनाव लड़ने के सपने पर भी पानी फिर गया था। राज्य के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री और राकांपा प्रवक्ता नवाब मलिक मुश्किलों में फंसते नजर आ रहे हैं। समीर वानखेड़े को परेशान करने के आरोपों पर सुनवाई कर रहे राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने मुंबई पुलिस को मंत्री मलिक के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के निर्देश दिए हैं। पुलिस को 7 दिन के भीतर मलिक के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने को कहा गया है। बता दें कि मलिक ने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के क्षेत्रीय निदेशक रहे और मौजूदा डीआरआई अधिकारी समीर वानखेड़े पर फर्जी जाति प्रमाण पत्र का इस्तेमाल कर सरकारी नौकरी हासिल करने का आरोप लगाया है। मलिक का दावा है कि वानखेड़े के पिता ज्ञानदेव वानखेड़े ने समीर के जन्म से पहले धर्म परिवर्तन कर अपना नाम दाऊद वानखेड़े रख लिया था, इसलिए समीर जन्म से मुस्लिम है। वहीं आरोपों से नाराज समीर वानखेड़े ने राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग में शिकायत करते हुए दावा किया था कि मलिक उन्हें प्रताड़ित कर रहे हैं। फिलहाल वानखेड़े के जाति प्रमाण पत्र को लेकर जाति छानबीन समिति को आयोग के सामने 7 मार्च से पहले अपनी रिपोर्ट देनी है, लेकिन उससे पहले समीर वानखेड़े के शिकायत पर आयोग ने सोमवार को अपने दिल्ली स्थित कार्यालय में सुनवाई की। इस दौरान आयोग के उपाध्यक्ष अरुण हालदार, सदस्य सुभाष पारधी के साथ वानखेड़े और अन्य लोग मौजूद थे।
सामाजिक कार्यकर्ता अन्ना हजारे ने किराना दुकानों में वाइन बेचने की अनुमति को दुखद बताते हुए कहा कि महाराष्ट्र सरकार केवल आर्थिक लाभ के लिए शराब बिक्री को बढ़ावा दे रही है। लोगों को मादक पदार्थ, शराब और नशे के लिए हतोत्साहित करना सरकार का कर्तव्य है, लेकिन ये दुखद है कि केवल राजस्व अर्जित करने के लिए शराब और नशे को बढ़ावा देने वाले फैसले लिए जा रहे हैं। बता दें कि किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर महाराष्ट्र सरकार ने हाल ही में सुपरमार्केट और किराने की दुकानों में शराब की बिक्री की अनुमति देने का फैसला किया। अन्ना हजारे ने कहा कि महाराष्ट्र के लोगों के लिए ये फैसला बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, जबकि राज्य सरकार ने कहा है कि किसानों के हित में ये फैसला लिया गया है। राज्य सरकार का तर्क है कि वाइन शराब नहीं है। असल सवाल ये है कि ऐसा फैसला राज्य को कहाँ लेकर जाएगा। हजारे ने कहा कि राज्य के लोग सरकार के फैसले के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, जबकि सरकार में बैठे लोग इसका समर्थन कर रहे हैं। पिछले साल नवंबर में महाराष्ट्र सरकार ने आयातित स्कॉच व्हिस्की पर आबकारी शुल्क 50% तक कम कर दिया था। सरकार की ऐसी शराब की बिक्री बढ़ाने और अपना राजस्व 100 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 250 करोड़ रुपए तक करने की योजना है। हजारे ने तंज कसते हुए कहा है कि ये फायदे के लिए कायदा बिगाड़ने का उपक्रम है।
शिरोमणि अकाली दल के नेता बिक्रम सिंह मजीठिया मामले में सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने नेताओं को कड़े शब्दों में नसीहत दी है। तो बिहार के चर्चित मुजफ्फरपुर आश्रय गृह कांड की तर्ज पर अब पटना के गायघाट उत्तर रक्षा गृह से जुड़ा यौन उत्पीड़न का नया मामला सामने आया है। वहीं वैज्ञानिकों ने कहा है कि कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित होकर ठीक होने वालों में भरपूर रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो रही है। ये इम्यूनिटी डेल्टा जैसे दूसरे वेरिएंट को कमजोर बना रही है। इसी बीच झारखंड के धनबाद स्थित निरसा प्रखंड के ECL Mugma area में कोयला खनन के दौरान बड़ा हादसा हो गया है। 20 फीट ऊपर की ऊंचाई से चालकर गिरने के कारण 8 से 10 लोगों की मौत हो गई है। उधर दिल्ली, उत्तर प्रदेश समेत उत्तर भारत में ठंड के कम होने की आस में बैठे लोगों को मौसम विभाग के अलर्ट ने चिंता में डाल दिया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक आने वाले दिनों में ठंड के कम होने के आसार नहीं है। देश भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
शिरोमणि अकाली दल के नेता बिक्रम सिंह मजीठिया के खिलाफ ड्रग तस्करी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने पक्ष विपक्ष के नेताओं को कड़े शब्दों में नसीहत दी। कोर्ट ने चुनावी मौसम में विपक्षी नेताओं को चुनाव लड़ने से रोकने के लिए उनके खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज करने पर नाराजगी जताई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राजनीति से प्रेरित कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। अकाली नेता बिक्रम सिंह मजीठिया को ड्रग तस्करी मामले में गिरफ्तारी से राहत की मियाद 23 फरवरी तक बढ़ाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने बदले की राजनीति को लेकर कड़ी टिप्पणियां की। कोर्ट ने कहा कि चरणजीत सिंह चन्नी की अगुवाई वाली कांग्रेस सरकार को चुनाव से पहले अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदियों को चुनाव लड़ने से रोकने के लिए आपराधिक केस नहीं दर्ज करने चाहिए। कोर्ट ने मजीठिया को चुनाव बाद निचली अदालत में सरेंडर होने का भी निर्देश दिया। चीफ जस्टिस NV Ramana और जस्टिस AS Bopanna और जस्टिस हिमा कोहली की बेंच ने मजीठिया को राहत देते हुए उनकी गिरफ्तारी पर 23 फरवरी तक रोक लगा दी।
अकाली नेता के खिलाफ पिछले साल 20 दिसंबर को narcotics drugs and psychotropic substances act के तहत उन अपराध के लिए FIR दर्ज हुई थी जो कथित तौर पर 2004 से 2015 के बीच हुए थे। पंजाब में 20 फरवरी को विधानसभा चुनाव के लिए वोट डाले जाने हैं। इस लिहाज से मजीठिया को बहुत बड़ी राहत मिली है, यानी वोटिंग तक उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकेगा। बिक्रम सिंह मजीठिया अमृतसर इस सीट से पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू को चुनौती दे रहे हैं। बिहार के चर्चित मुजफ्फरपुर आश्रय गृह कांड की तर्ज पर अब पटना के गायघाट उत्तर रक्षा गृह से जुड़ा यौन उत्पीड़न का नया मामला सामने आया है। इससे सियासी बवाल मच गया है। गायघाट आश्रय गृह की एक पीड़ित लड़की का वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। इसमें वह इस आश्रय गृह से लड़कियों की सप्लाई का आरोप लगा रही है। मामले को लेकर जन अधिकारी पार्टी के प्रमुख पप्पू यादव ने कोर्ट जाने की चेतावनी दी है। पटना गायघाट स्थित उत्तर रक्षा गृह से निकल भागी एक लड़की ने आश्रय गृह के अधीक्षक पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि यहां रह रही लड़कियों को नशे का इंजेक्शन देकर अनैतिक कार्यों में धकेला जाता है। जो लड़की इसमें साथ नहीं देती उसे प्रताड़ित किया जाता है और खाना तक नहीं दिया जाता। इस लड़की को लेकर एक संस्था के कुछ लोग पुलिस थाने पहुंचे। पटना के महिला थाना में लड़की की शिकायत की गई है। हालांकि मामले में अभी केस दर्ज नहीं किया गया है। लड़की का दावा है कि रिमांड होम में रहने वाली लड़कियों को बाहर लोगों के पास भेजा जाता है और बाहर के लोग भी अंदर आते हैं। लड़की यह भी कहती है कि उसने तंग आकर खुदकुशी का प्रयास किया था। वह इन लोगों के खिलाफ लड़ना चाहती थी, लेकिन उसे किसी का साथ नहीं मिला। कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित होकर ठीक होने वालों में भरपूर रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो रही है। जीनोम सीक्वेंसिंग के अध्ययन में यह पता चला है कि यह इम्यूनिटी डेल्टा जैसे दूसरे वेरिएंट को कमजोर बना रही है। कोरोना से जंग में यह काफी अहम है, क्योंकि इससे पहले कोरोना की चपेट में आने वालों में एंटीबॉडी लंबे समय तक नहीं टिक पा रही थी। पुणे स्थित नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी और नई दिल्ली स्थित भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के अध्ययन में यह भी पता चला है कि ओमिक्रॉन पर कोविशील्ड की तुलना में mRNA टीके का असर 3 गुना तक कम हो रहा है। जर्नल बायोरेक्सिव में प्रकाशित अध्ययन पर NIV के डॉक्टर प्रज्ञा यादव ने बताया कि अभी तक कोरोना वायरस से मिलने वाली इम्यूनिटी 3 से 6 माह तक की पर्याप्त मात्रा में दिखाई दे रही थी। ताज़ा अध्ययन में कोरोना के अल्फा और वुहान जैसे स्वरूप को लेकर ओमिक्रॉन तक को ध्यान में रखते हुए मरीजों की जांच की गई और फिर उनके सैंपल की सीक्वेंसिंग करने के बाद पुराने रिकॉर्ड के साथ मेल किया गया। इसी दौरान हमें यह पता चला कि ओमिक्रॉन से मिलने वाली इम्यूनिटी बाकी वेरिएंट की तुलना में सबसे मजबूत है।
झारखंड के धनबाद स्थित निरसा प्रखंड के ECL Mugma area में कोयला खनन के दौरान बड़ा हादसा हो गया। 20 फीट ऊपर की ऊंचाई से चालकर गिरने के कारण 8 से 10 लोगों की मौत हो गई है, जबकि दर्जन भर से ज्यादा लोगों की इसमें दबने की आशंका व्यक्त की जा रही है। आनन फानन में कुछ लोगों को बाहर निकाल लिया गया है, जबकि कुछ घायलों का इलाज वहां के निजी नर्सिंग होम में चल रहा है। प्राप्त जानकारी के अनुसार हर दिन की तरह भारी संख्या में महिला व पुरुष, कई समेत बच्चे अवैध उत्खनन करने के लिए सुबह करीब 5 बजे आउटसोर्सिंग गए थे, जहां ECL प्रबंधन द्वारा जहां ट्रेंच कटिंग किया गया था। तभी अचानक 20 फीट के ऊपर से चाल कर भरभरा कर नीचे गिर गया, जिसमें दर्जन भर से ज्यादा लोग इसमें दब गए। कोयले से दबे लोगों को बाहर निकालने के लिए JCB machine से खुदाई करवाई गई। हाल के कुछ वर्षों में ECL BCCL क्षेत्र का आउटसोर्सिंग और अवैध उत्खनन स्थल का कुटीर उद्योग बन गया है। पेट की आग बुझाने के लिए महिला पुरुष बच्चे प्रतिदिन यहां अवैध उत्खनन करते हैं। इसके बाद उससे साइकिल, स्कूटर, मोटरसाइकिल एवं ट्रैक्टर के माध्यम से पूरे क्षेत्र के चिन्हित उद्योगों के अलावा नदी घाट के माध्यम से पश्चिम बंगाल के रघुनाथपुर और जामताड़ा भेजा जाता है। अवैध उत्खनन से गरीबों को प्रतिदिन 500 से 1000 की रोजगार हो जाती है। दिल्ली, उत्तर प्रदेश समेत उत्तर भारत में ठंड के कम होने की आस में बैठे लोगों को मौसम विभाग के अलर्ट ने चिंता में डाल दिया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक आने वाले दिनों में ठंड के कम होने के आसार नहीं हैं। फरवरी महीने में बारिश और कोहरे से निजात मिलने की कम ही संभावना है। अगले 48 घंटे तक कई जगहों पर घना कोहरा रहेगा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक आने वाले दिनों में ठंड की स्थिति यथावत रहेगी। विभाग का कहना है कि फरवरी में औसत तापमान में कमी दर्ज की जाएगी। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी होगी। पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के कारण पश्चिम यूपी समेत कई जिलों में 2 फरवरी से बारिश की संभावना है। कई इलाकों में ओलावृष्टि भी हो सकती है। इस कारण ठंड में कमी नहीं आएगी। इस दौरान बारिश के आसार भी पैदा होंगे। कहीं कहीं पर बारिश और ओलावृष्टि हो सकती है। फरवरी के बाद न्यूनतम और अधिकतम तापमान बढ़ेगी। मौसम विभाग की इस जानकारी के बाद किसानों की चिंता बढ़ गई है। कई फसलें खेत में ही हैं तो कई खलिहानों में एकत्र है। बारिश के कारण पाला मारने का खतरा बढ़ सकता है। मौसम में बदलते तेवर से आम लोगों की भी परेशानी बढ़ गई है। मौसम विज्ञानी भी हैरान है।
कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि ट्रक चालक घृणा से भरे भाषण दे रहे हैं और इसी वजह से वह फ्रीडम कॉन्वॉय से मुलाकात नहीं करेंगे। राजधानी ओटावा में 50,000 ट्रक चालकों की ओर से प्रदर्शन किए जा रहे हैं। तो भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में यूक्रेन मुद्दे पर हुई वोटिंग से दूरी बनाए रखी है। माना जा रहा है कि भारत इस मुद्दे पर किसी भी पक्ष का समर्थन नहीं करना चाहता था। वहीं अब्राहम समझौते के बाद से इजरायल और संयुक्त अरब अमीरात के बीच संबंध बेहतर होते जा रहे हैं। इजरायल के राष्ट्रपति इसहाक हार्जक UAE के दौरे पर है। इसी बीच तालिबान ने डूरंड रेखा विवाद पर समाधान के लिए एक संयुक्त मंत्रिस्तरीय समिति का गठन किया है।
उधर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा कि वह कतर को संयुक्त राज्य के प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में नामित करेंगे, एक ऐसा पदनाम जो खाड़ी राष्ट्र कतर में अधिक सुरक्षा सहयोग और निवेश का रास्ता साफ करेगा। दुनिया भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
भारत में किसानों के मुद्दे पर बिना मांगी सलाह देने वाले कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने राजधानी ओटावा में 50,000 ट्रक चालकों की ओर से किए जा रहे प्रदर्शन पर चुप्पी तोड़ी है। कनाडा के पीएम ने कहा कि ये ट्रक चालक घृणा से भरे भाषण दे रहे हैं और इस वजह से वह फ्रीडम कॉन्वॉय से मुलाकात नहीं करेंगे। कोरोना पॉजिटिव हो गए ट्रूडो ने कहा कि इन ट्रक वालों से मिलने की बजाय वह ब्लैक लाइव्स मैटर आंदोलन के लोगों से मुलाकात करना पसंद करेंगे। ट्रूडो ने एक ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस में पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा कि पिछले कुछ दिनों से कनाडा के लोग स्तब्ध है और ईमानदारी से कहूँ तो राष्ट्रीय राजधानी में किए जा रहे प्रदर्शन में कुछ लोगों के व्यवहार से वे घृणा करने लगे हैं। कनाडा के पीएम से जब यह पूछा गया कि कब वह प्रदर्शनकारियों से मिलने जा रहे हैं तो ट्रूडो ने कहा कि उनके ऐसे किसी प्रदर्शन में जाने की इच्छा नहीं है जहां घृणा भरे भाषण दिए जा रहे हैं और अपने ही देश के नागरिकों के साथ हिंसा की जा रही है। उन्होंने कहा कि ये ट्रक चालक न केवल विज्ञान का असम्मान कर रहे हैं बल्कि अग्रिम मोर्चे पर तैनात हेल्थ वर्कर्स भी कर रहे हैं। उन्होंने यह भी दावा किया कि करीब 90% ट्रक चालक सही काम कर रहे हैं और कनाडा के लोगों के लिए उनकी टेबल पर खाना पहुंचाने का काम कर रहे हैं। भारत ने सोमवार को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में यूक्रेन मुद्दे पर हुई वोटिंग से दूरी बनाए रखी। माना जा रहा है कि भारत इस मुद्दे पर किसी भी पक्ष का समर्थन नहीं करना चाहता था। अगर भारत रूस के पक्ष में वोट देता तो इससे अमेरिका समेत कई पश्चिमी देश नाराज हो सकते थे। वहीं अगर भारत यूक्रेन के समर्थन करता तो इससे रूस के साथ रिश्तों पर गंभीर असर पड़ सकता था। ऐसे में भारत ने बीच का रास्ता चुनते हुए मतदान से दूरी बनाई रखी। यूक्रेन और रूस के बीच इस समय युद्ध जैसे हालात बने हुए हैं। रूस ने अपनी सीमा पर 1 लाख सैनिकों को भारी हथियारों के साथ तैनात किया हुआ है। वहीं यूक्रेन भी अमेरिका और बाकी नाटो देशों के हथियारों को रूसी सीमा पर भेज रहा है। यूक्रेन मुद्दे पर चर्चा के लिए सोमवार को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बैठक हुई। बैठक से पहले रूस एक स्थायी और वोट धारक सदस्य ने यह निर्धारित करने के लिए एक प्रतीकात्मक वोट का आह्वान किया कि क्या खुली बैठक आगे बढ़नी चाहिए। रूस और चीन ने बैठक के खिलाफ मतदान किया, जबकि भारत, गैबॉन और केन्या ने भाग नहीं लिया। Norway, France, America, Britain, France, Ireland, Brazil और मैक्सिको सहित परिषद के अन्य सभी 10 सदस्यों ने बैठक के चलने के पक्ष में मतदान किया। अब्राहम समझौते के बाद से इजराइल और संयुक्त अरब अमीरात के बीच संबंध बेहतर होते जा रहे हैं। इजराइल के राष्ट्रपति इसहाक हर्जोग यूएई के दौरे पर है। यह पहली बार है जब कोई भी इजरायली राष्ट्रपति यूएई पहुंचे हैं। दौरे के दूसरे दिन उन्होंने शेख जायद ग्रैंड मस्जिद का दौरा किया है। इस यात्रा पर उनके साथ कई इजरायली डिप्लोमेट्स के साथ ही यूएई के कई नेता भी पहुंचे। बता दें कि यूएई और इजराइल ने 2020 में अब्राहम शांति समझौते पर साइन किए थे। इसके बाद से दोनों देश कई क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय विकास, साझा चिंता और वैश्विक मसले पर एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। अब्राहम यहूदी, ईसाई और इस्लाम धर्म के साझा पूर्वज है। ये वो कनेक्शन है जो सदियों पुरानी दुश्मनी से परे इन तीनों धर्मों को आपस में जोड़ता है। अब्राहम समझौते के तहत इजराइल ने संयुक्त अरब अमीरात और बहरीन के बीच एक सामान्यीकरण समझौते पर सितंबर 2020 में व्हाइट हाउस में साइन किए थे। बाद में सूडान और मोरक्को जैसे देश भी इस समझौते में शामिल हुए। रिपोर्ट्स बताती है इजराइल और अन्य मिडिल ईस्ट के देश इस समझौते पर साइन कर सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी अरब और इजराइल भी इस समझौते पर साइन करने को तैयार है, लेकिन कुछ मसलों पर सहमति नहीं होने के कारण अब तक दोनों पक्षों ने साइन नहीं किए हैं। पिछले दिनों अफगानिस्तान सीमा पर तालिबान द्वारा पाकिस्तानी सेना को बाड़बंदी व सैन्य चौकी निर्माण से रोकने के साथ ही दोनों देशों के बीच वर्षों पुरानी डुरंड रेखा का विवाद फिर उभर कर सामने आया था। पाकिस्तान को उम्मीदें थी कि तालिबान शासन के दौरान यह मुद्दा सुलझा लिया जाएगा, लेकिन बाड़बंदी व सैन्य चौकी निर्माण को तालिबान ने रोक दिया था। इसी बीच तालिबान ने एक बड़ा कदम उठाते हुए इस समस्या के समाधान के लिए एक संयुक्त मंत्रिस्तरीय समिति का गठन किया है। अफगानिस्तान की तालिबान सरकार प्रधानमंत्री के दूसरे उप प्रधानमंत्री अब्दुल सलाम हनफी की अध्यक्षता में हुई बैठक में मंत्रालयों की संयुक्त समिति के गठन का निर्णय लिया गया। बताया गया कि संयुक्त समिति का उद्देश्य डुरंड रेखा की समस्याओं को हल करना और भविष्य में संभावित रूप से होने वाली सुरक्षा समस्याओं का समाधान करना है। इनसे जुड़े सभी मुद्दों को आपसी समझ के माध्यम से हल किया जाना चाहिए। यह कदम पाकिस्तान के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार मोईद यूसुफ की काबुल यात्रा के बाद आया है। NSA Yusuf के नेतृत्व में पाकिस्तान का एक प्रतिनिधिमंडल 2 दिवसीय यात्रा में इस्लामिक अमीरात के कई अधिकारियों के साथ बातचीत करने के बाद इस्लामाबाद लौट आया है। उधर पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि यात्रा का उद्देश्य आर्थिक जुड़ाव को गहरा करने के पाकिस्तान के प्रस्तावों पर चर्चा करना था। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा कि वह कतर को संयुक्त राज्य के प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में नामित करेंगे, एक ऐसा पदनाम जो खाड़ी राष्ट्र कतर में अधिक सुरक्षा सहयोग और निवेश का रास्ता साफ करेगा। बाइडेन और कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल के बीच यह मुलाकात ऐसे समय में हो रही है जब इस बात की आशंका जताई जा रही है कि यदि रूस यूक्रेन पर हमला करता है तो यूरोप में बिजली आपूर्ति बाधित हो सकती है। इस समस्या से निपटने के लिए अमेरिका और उसके यूरोपीय सहयोगी यूरोप की ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आकस्मिक योजनाएं बना रहे हैं। बाइडेन ने कहा कि पिछले साल कतर के साथ हमारी साझेदारी कई महत्वपूर्ण हितों पर केंद्रित रही है। इसमें हजारों अफगानों को स्थानांतरित करना, गाजा में स्थिरता बनाए रखना, फिलिस्तीनियों को जीवन रक्षक सहायता प्रदान करना, ISIS पर दबाव बनाए रखना और पूरे मध्य पूर्व में खतरों से बचना इसमें शामिल रहा है। बाइडन ने यह भी संकेत दिया कि अमेरिका और कतर के वैश्विक ऊर्जा आपूर्ति की स्थिरता सुनिश्चित करने में साझा हित छिपे हैं, क्योंकि अगर रूस के साथ संघर्ष छिड़ता है तो यूरोप को रूसी गैस की आपूर्ति खतरे में पड़ जाएगी। ऐसे में प्राकृतिक गैस की आपूर्ति के लिए कतर पर निर्भर रहा जा सकेगा। अमेरिकी राष्ट्रपति ने दोनों देशों के बीच वाणिज्यिक और निवेश संबंधों के बारे में भी बात की।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।